ये marking scheme है pre board class tenth English language and literature, जिसका कोड है 184, इवनिंग शिफ्ट की। तो सब सेक्शन ए है 20 मार्क्स का, जिसमें रीडिंग स्किल्स है, कॉम्प्रिहेंसिव पैसेज होगा। तो ये पैसेज 1 चल रहा है और इसके बाद आगे ये क्वेश्चंस के पर्टिकुलर क्या-क्या आंसर्स हैं वो यहाँ पर दे रखे हैं कि क्या-क्या आंसर्स से हम पूरे मार्क्स पा सकते हैं, और जो भी लिखा है वो एक हिंट है या फिर किसी किसी में कंप्लीट भी है। बट आपने क्या समझना है, आपने समझना है कि कम से कम इतना तो लिखा हुआ होना ही चाहिए आपके आंसर शीट में, ताकि आपको मार्क्स दे सकें। अब देखिए ये ग्रामर शुरू हो रही है, ये फिलअप्स होगा, हेरिंग एरर करेक्शन होगा, उसके बाद यहाँ पे भी आपको एरर करेक्शन है, इंटरेस्ट जो है वो इंटरेस्ट होना चाहिए, ये चीज़ है, have celebrates, error correction, locate जो है वो लोकेटेड होना चाहिए। राइटिंग स्किल के 10 मार्क्स हैं, जिसमें ये लेटर राइटिंग है और ये एनालिटिकल पैराग्राफ राइटिंग है, जिसमें ऑर्गेनाइजेशन ऑफ आइडिया ये सब चीज़ें देखी जा रही हैं, tone, accuracy, spelling, punctuation, grammar सब कैसा है। और फिर रीडिंग टेक्स्ट आ गया, ये आपकी बुक है जो सप्लीमेंट्री बुक है उससे है ये 40 मार्क्स। तो पूरे 80 में से 40 मार्क्स जो हैं वो कॉम्प्रिहेंशन पार्ट यानी रीडिंग पार्ट से हो जाते हैं आपके। इसका आंसर क्या होगा, कैसे होगा, आपके पास क्वेश्चन पेपर होगा, उसके साथ मैच करिए, उसके साथ लिख लीजिए कि ये आंसर इसका है, क्योंकि ये आपको पहली बार ही या फिर आपके टीचर्स ने शायद ही बताया होगा कि हमारे पास ये Answer Key है, इससे हम मैच करके आपके आंसर शीट्स को चेक करते हैं और कैसे मार्क्स लेके आते हैं। तो answer any 4 content 2 organisation 1, ये वैल्यू पॉइंट्स है, ये value points, okay okay okay, ये भी हो गया, ये आपका फोर्थ पार्ट, फिफ्थ पार्ट हो गया। Answer any 2 content 2 organisation 1, 2 into 3 6 mark का है। उसके बाद ये चला गया वैल्यू पॉइंट्स यहाँ पर हो गया, फिर यहाँ पे भी फिर दोबारा से वैल्यू पॉइंट्स आ रहे हैं। ये यहाँ पर ख़त्म नहीं हुआ है, अभी और भी है। देखिए ये क्वेश्चन नंबर 10 है, जिसका आंसर यहाँ पर कुछ कुछ इतना होना चाहिए, कुछ ऐसा होना चाहिए, ये डिटेल्ड है, इससे ज़्यादा हो सकता है, इससे कम नहीं हो सकता, क्योंकि आपके मार्क्स कम हो जाएंगे फिर अगर कम होगा तो। ये क्वेश्चन नंबर 11 है, any 1 content 3 expression 2 accuracy 1, value points क्या क्या हैं इसके, ये वैल्यू पॉइंट बी के। तो यहाँ पर आपका पेपर हो रहा है ख़त्म। तो ये आपकी Answer Key है, जल्दी से अपने क्वेश्चन पेपर के साथ मैच करिए और कमेंट करिए कि कितने मार्क्स आपके आ रहे हैं इस पेपर में। और भी Answer Key के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you.